गुड बॉनिंग स्टुडेंट्स जोग्रफी का फर्स्ट चेप्टर रिसोर्सेज का एक्सर्साइज सेक्सें सी एंसर दे फॉलोगिंग क्वेस्टन्स यहाँ पे हम लोग कुछ क्वेस्टन्स का एंसर देखेंगे ठीक है चलिए धियान दीजिए पहला क्वेस्टन पहला क्वेस्टन क्या वाई इस देर आर नीड फोर रिसोर्स प्लानिग वाई आर देर वाई इस देर अनीड फोर रिसोर्स प्लानिग गीफ टो रिजन रिसोर्स प्लानिग की जरूरत क्या है तो यह दो रिजन, तो आप लोग लिखेंगे, there are need of resource planning because, ठीक है, आप लोग क्या करेंगे, questions से स्रिफ चापेंगे, there का बाद से चापेंगे, there are a need for resource planning, ठीक है, यह लिखोगे, फिर लिखोगे, there are need for resource planning because, ठीक है, यह line लिखोगे, तिंचार बार repeat में कर दिया हूँ, यह line लिखोगे, और उसके बाद लिखोगे यह, first जो है, rapid population growth has resulted in over utilization of the natural resources, लबकी, population जो इतना तेजी से बढ़ रहा है, उसके हिसाब में हमारा natural resources नहीं ना बढ़ रहा है, समझे, तो दोनों का पेस maintained रहना चाहिए, लेकिन क्या है कि population जादा तेजी से बढ़ रहा है, लेकिन resource अपना नहीं बढ़ता है, बहुत slow बढ़ता है, ठीक है, तो rapid population growth हुआ, बहुत population growth हो गया, तो उसके हिसाब से natural resources जो है, बढ़ा नहीं है, तो जो utilization है, इस्तमाल है उसका, विवेकपुर्ण धहंग से करना होगा, सो समझ के करना होगा है ना, दूसरा point, to use resources judiciously, otherwise mankind will have to face its consequences, अगर हम लोग resource को विवेकपुर्ण, judiciously है ना, सुझ बूझ के साथ इस्तमाल नहीं करेंगे, तो इसका जो परिनाम होगा, वो भी भूगत नहीं होगा, मानलो water है, तो water को हम लोग अच्छा से use नहीं करें, इसरी फो pollute ही करें, ठीक है, तालाब, नद सारा चीज़ pollute करें, तो क्या होगा, negative consequences का, कि हम लोगों का health पर असर पड़ेगा, है ना, अगर हम लोग forest ना लगाए, स्रिफ deforestation करें, तो क्या होगा, हमारा environment अच्छा नहीं रहेगा, ठीक है, इस तरह से, ठीक है, फिर question है, second, define the term conservation, क्या, define the term conservation, स्रिफ conservation term को define करना, तो, it means sustainable and optimum utilization of resources, क्या है, it means sustainable and optimum utilization of resources, जो resource है, उसे sustainable और optimum हिसाब से use करना है, बढ़ियां से सुझभू समझधारी के साथ, बचाते हुए, ठीक है, सिरफ यहाँ पर term conservation को define करना है, बोला तो यही है, क्यों है, क्या जरूरत है, वो नहीं है, तो इसलिए आगर discuss नहीं करेंगे, फिर third question देखो क्या है, कि what do you understand by sustainable development, यहाँ पर क्या बोल रहा question, what do you understand by sustainable development, sustainable development से आप क्या समझते हैं, ठीक है, तो यहाँ पर देखिए, sustainable development means, development that takes place keeping in view of future generation, sustainable development, वहसा development को बोलते हैं, जिसमें की, ठीक है, जिस प्रोसेस में की आने वाला जो future generation है, ठीक है, आने वाला जो future generation है, उनको धियान में रखते हैं, हम लोग resources का इस्तमाल करें, ऐसा ना हो कि हम लोग पूरा resources इस्तमाल कर लें, पूरा petrol इस्तमाल कर लें, वाटर को पोल्यूट कर दें, एर को पोल्यूट कर दें और हम लोग एक समय के बाद धर्ती छोड़के उपर की और चले जाए भगवान की और ठीक है तो फिर धर्ती पर जो जन्रेशन रहेगा वो तो healthy environment उसको नहीं मिलेगा फिर resources नहीं मिलेगा ठीक है तो यह हम लोगों का moral obligation है ना नेतिक जम्यवारी है कि आने वाला जो coming generation है उसके लिए resources को छोड़ें तो यह कब होगा जब हम लोग अच्छा से समझदारी से इसका इस्तमाल करेंगे तब ठीक है तो आज इतना ही यह तीन इंसर नोट बनाओ अच्छा से नोट बनाओ, question answers करो और फिर copy submit करना है न तो ठीक है फिर मिलेंगे नेक्स्ट लेक्चर में आगे question के साथ, okay, bye, thank you